L1 का बहुत एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि कोई ग्रहण ऑकल्टेशन से सन छुपेगा नहीं इस mission से। तो यही इसका बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है इस mission L1 location कि ये हमेशा सूर्य को ऑब्जर्व करता रहेगा, कभी सूर्य इसे ढके ढकेगा नहीं। यहाँ पे जाना ही मुश्किल है। ये चैलेंजेस है, यही हमारा टेक्नोलॉजी दिखाएगा कि हम कर पा रहे हैं। चार महीने लगेंगे वहाँ तक पहुँचने के लिए। सन के सारे लेयर्स एक्सप्लोर किए जाएँगे। काफ़ी लो बजट में हम सब कर रहे हैं। वो हमारा प्राइड है कि हम इतने लो बजट में मैनेज कर रहे हैं। है, सोलर वेदर है, स्पेस वेदर, सोलर स्टॉर्म्स, ये सब लेके हम बहुत चिंता में रहते हैं कि हमारे अर्थ के वेदर सिस्टम को और ब्रॉडकास्ट सिस्टम्स को डिस्टर्ब ना हो। तो ये हम काफ़ी अच्छी तरह से उसको स्टडी कर पाएँगे ओवर टाइम। तो हम देख पाएँगे कि कैसे चेंज होता है, कैसे फ्लक्चुएट होता है, तो उससे हमको काफ़, काफ़ी नॉलेज मिलेगा जो अर्थ को भी प्रोटेक्ट हम कर पाएँगे। इसका बैड इफेक्ट तो कुछ नहीं पड़ेगा। ये सक्सेसफुल रहा तो हमको ये सारे नॉलेज हम गेन करेंगे, जिससे हम फिर साइंटिस्ट देख पाएँगे टेक्नोलॉजी में क्या हम इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं जिससे हमें ये प्रोटेक्शंस मिल पाए सन से। क्योंकि सन भी इवॉल्व, मतलब सन का सोलर साइकिल भी बदलता है, इजेक्शंस जो निकलते हैं वो भी बदलता है, तो हमको समझ समझ में आना चाहिए ये, ताकि हम अर्थ के सिस्टम्स को प्रोटेक्ट कर पाएँ। ये ये काफ़ी वेट ले सकता है, PSLV और GSLV दोनों काफ़ी वेट ले सकता है। और ISRO क्या कर रहा है कि जैसे नासा जो रॉकेट भेजता है वो ही बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, लेकिन ISRO क्या कर रहा है कि काफ़ी लो बजट में हम सब कर रहे हैं। वो हमारा प्राइड है कि हम इतने लो बजट में मैनेज कर रहे हैं। तो इनका ये स्ट्रैटेजी है कि कितने भी दिन लगे सोल इसके लोकेशन में पहुँचने में है कि ये पहले तो इतना दूर जाएगा, चंद्रमा तो हमारा हमारे पास पास था, मार्स भी पास है, ये अब सूर्य और पृथ्वी के बीच में जाने की कोशिश करेगा। ये 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर है लग्रांजियन L1 point जो है, तो ये यहाँ पे जाना ही मुश्किल है और यहाँ पे इतना टेम्परेचर आएगा और इतना रेडिएशन आएगा कि प्रोटेक्शन कैसे होगा। तो ये चैलेंजेस है, यही हमारा टेक्नोलॉजी दिखाएगा कि हम कर पा रहे हैं। और इसमें काफ़ी सारे पेलोड्स हैं, इनको भी प्रोटेक्ट करना पड़ेगा ये रेडिएशन से। तो ये हाँ, सूर्य सोलर ऑब्जर्वेशन के काफ़ी सारे मिशंस गए हैं। अभी रिसेंटली पार्कर mission भी गया था जो नासा का, जो काफ़ी सक्सेस रहा है। लेकिन इंडिया तो ये भी दिखाना चाहता है कि हमारे टेक्नोलॉजी में हमारा ये कैपेबिलिटी है कि हम जो ऑब्जर्वेशन मुश्किल है या जो टेक्नोलॉजी मुश्किल है, L1 पोजीशन में जाना मुश्किल है। और ये प्लानिंग भी हम दिखा रहे हैं कि हमने ये सिलेक्शन किया है लोकेशन का, जो बहुत स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, तो हम ये टेक्नोलॉजी प्रूव करना चाहते हैं। और ये इंडिया का पहला ही सोलर ऑब्जर्वेशन मिशन है। एस्ट्रोसैट करके एक मिशन गया था जो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशंस काफ़ी सक्सेसफुली हमारे पास आया है, तो ये अगला मिशन आएगा जो ऑब्जर्वेशन के लिए जा रहा है। तो ये इसका orbit जो है या इस लोकेशन में पहुंचने का काफ़ी सारे स्टेप्स लगेंगे। पहले तो ये अर्थ से निकलकर चार पांच ऑर्बिट्स लगाएगा जो अर्थ का ग्रेविटी इस्तेमाल करेगा और एलिप्टिक जो एलिप्स का साइज है वो थोड़ा थोड़ा बढ़ता रहेगा और फिर इससे जाके वो L1 की तरफ जाना शुरू करेगा और वहाँ पे पहुँचने में चार महीने लगेंगे। और वहाँ पे जाके भी एक स्पेशल orbit आएगा जिसका नाम हेलो orbit है, तो वो L1 के सेंटर करके उसके चारों ओर घूमता रहेगा। लेकिन ये जाना ही मुश्किल है और चार महीने लगेंगे वहाँ तक पहुँचने के लिए। हाँ, तो ये सूर्य के विषय में काफ़ी सारे ऑब्जर्वेशंस लिए जाएंगे। एक तो सन के सारे लेयर्स एक्सप्लोर किए जाएंगे। आजकल ये इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो सोलर वेदर और CME करके है, जो कोरोनल मास इजेक्शन, जो थोड़ा थोड़े फ्लेयर्स निकलते हैं सन के सन के प्लाज्मा से, तो उसमें ना हमारा जो ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम, सैटेलाइट सिस्टम्स ये डिस्टर्ब हो सकते हैं। तो ये काफ़ी साइंटिस्ट को चिंता रहता है। तो ये not only हम सोलर प्रोसेसेस जान पाएंगे, उसका कोरोना, उसका फोटोस्फीयर जो हर लेयर्स है उनके प्रोसेसेस जान पाएंगे। एडिशनली हम ये जो कोरोनल मास इजेक्शन है, सोलर वेदर है, स्पेस वेदर, सोलर स्टॉर्म्स, ये सब लेके हम बहुत चिंता में रहते हैं कि हमारे अर्थ के वेदर सिस्टम को और ब्रॉडकास्ट सिस्टम्स को डिस्टर्ब ना हो। तो ये हम काफ़ी अच्छी तरह से उसको स्टडी कर पाएंगे ओवर टाइम। तो हम देख पाएंगे कि कैसे चेंज होता है, कैसे फ्लक्चुएट होता है, तो उससे हमको काफ, काफ़ी नॉलेज मिलेगा जो अर्थ को भी प्रोटेक्ट हम कर पाएंगे। इसका बैड इफेक्ट तो कुछ नहीं पड़ेगा, ये सक्सेसफुल रहा तो हमको ये सारे नॉलेज हम गेन करेंगे, जिससे हम फिर साइंटिस्ट देख पाएंगे टेक्नोलॉजी में क्या हम इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं जिससे हमें ये प्रोटेक्शंस मिल पाए सन से। क्योंकि सन भी इवॉल्व, मतलब सन का सोलर साइकिल भी बदलता है, इजेक्शंस जो निकलते हैं वो भी बदलता है, तो हमको समझ समझ में आना चाहिए ये, ताकि हम अर्थ के सिस्टम्स को प्रोटेक्ट कर पाएँ।
ये ये काफ़ी वेट ले सकता है पीएसएलवी और जीएसएलवी दोनों काफ़ी वेट ले सकता है। और ISRO क्या कर रहा है कि जैसे नासा जो रॉकेट भेजता है वो ही बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, लेकिन ISRO क्या कर रहा है कि काफ़ी लो बजट में हम सब कर रहे हैं। वो हमारा प्राइड है कि हम इतने लो बजट में मैनेज कर रहे हैं। तो इनका ये स्ट्रैटेजी है कि कितने भी दिन लगे सोल इसके लोकेशन में पहुंचने में, उस वो कुछ आ नहीं जाता, क्योंकि ऑब्जर्वेशन तभी शुरू होगा जब पहुंचेगा। तो अगर हमारा थोड़ा लो पावर भी हो, फिर अर्थ के ग्रेविटी यूज़ करके हम हम ये इस उपाय से जाते हैं कि मल्टीपल अर्थ orbit करके फिर निकलते हैं। तो इसलिए पीएसएलवी यूज़ हो सकता है इतने पावरफुल मिशंस के लिए भी।